Hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं bank Nifty के ऊपर। नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए मेरे क्या व्यूज रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, यहाँ से आगे bank Nifty का क्या नेक्स्ट मूव हो सकता है, इन सब के ऊपर आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूंगी, मैं इस चैनल पे Nifty और bank Nifty के ऊपर एनालिसिस वीडियो अपलोड करती हूँ। Nifty के लिए वीकली एनालिसिस वीडियो अपलोड कर देती हूँ, जो ऑलरेडी मैंने संडे को प्रोवाइड किया हुआ है, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के एंड में आपको दे दूंगी। वो पूरा वीक का एनालिसिस मैं Nifty के अंदर करती हूँ उस वीडियो के अंदर। और bank Nifty के लिए आपको रेगुलर वीडियोस मिलेंगे और जनवरी से मैं ट्राई करूंगी कि Nifty और bank Nifty दोनों वीडियोस आपको पर डे मिले। तो जो लोगों को Nifty के लिए प्रॉब्लम हो रही है, आप मुझे अपने डाउट्स जो है, जो मैंने पर्सनल नंबर शेयर किया हुआ है, वहाँ पे आप मुझे अपने डाउट्स जो है वो पूछ सकते हो। जो भी लोगों को Nifty के अंदर डाउट्स है वही लोगों की बात कर रही हूँ मैं। Bank Nifty के लिए तो मैं डिटेल एवरीडे एनालिसिस करती हूँ, तो कुछ प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अगर हुआ भी तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो अगर कोई भी डाउट रहेगा तो आप मुझे व्हाट्सएप कर देना, कॉलिंग अलाउ नहीं है। और जो लोग अभी नए हैं चैनल के ऊपर, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि बेल नोटिफिकेशन अगर ऑल पे रहेगी तो ही आपको पूरी नोटिफिकेशन जो भी मैं यूट्यूब पे अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती जाएगी। क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि वीडियोस की नोटिफिकेशन नहीं मिल रही है, तो इसके लिए आपको वो बेल आइकॉन जो है वो आपको ऑल पे रखना होगा। मेरे जो सब्सक्राइब बटन के बाजू में है वही की बात कर रही हूँ मैं, तो अगर ऑल पे रखते हो तो सारी अपडेट मिल जाएगी। तो I hope कि आपको समझ में आ चुका होगा। एक और इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पे आपको बताना चाहूंगी कि अगर आप एक्सपायरी के दिन ट्रेडिंग करना चाहते हो तो आप यहाँ पे जो मेरे यूट्यूब पे मेंबरशिप के ऑप्शंस है, सब्सक्राइब बटन के बाजू में JOIN BUTTON जो है, वहां से आप एक्सपायरी ऑप्शंस कॉल्स की मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप ये मेंबरशिप लेते हो तो आपको दो एक्सपायरी के कॉल्स मिलेंगे, दो एक्सपायरी के लिए कॉल्स मिलेंगे। आपको करना क्या है कि अगर यहाँ पे आप मेंबरशिप ज्वाइन करते हो तो पेमेंट हो जाने के बाद पेमेंट का स्क्रीनशॉट, अपना नाम मुझे व्हाट्सएप के ऊपर भेज देना है और फिर मैं आपको एक्सपायरी के लिए ऐड कर दूंगी। तो जो भी लोग ये मेंबरशिप ले रहे हैं, दो एक्सपायरी के लिए आपको ऐड किया जाएगा। तो यहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हो, या फिर जो मैं एवरी एक्सपायरी के लिए 400 पर एक्सपायरी लेती हूँ वो आप ले सकते हो। लेकिन अगर आप यहाँ से लेते हो तो अच्छा रहेगा आपके लिए भी और मेरे लिए भी, यूट्यूब के थ्रू अगर आप लेते हो तो।
तो आई होप कि आपको समझ में आ चुका होगा। एक और इम्पॉर्टेंट बात, ये जो पब्लिक चैनल है टेलीग्राम के ऊपर, इसको फॉलो करना मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं एवरीडे एक डेमो कॉल प्रोवाइड करती हूँ। और अगर आप चेक करोगे तो यहाँ पे जो भी डेमो कॉल्स मैंने प्रोवाइड किए हैं उनमें हंड्रेड प्लस पॉइंट्स का प्रॉफिट हुआ है। आज भी मैंने एक डेमो कॉल प्रोवाइड किया था जिसके अंदर हमें अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ है। और यहाँ पे पब्लिक चैनल के ऊपर मैं इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी शेयर करती हूँ, इंपॉर्टेंट चार्ट्स भी भेजती हूँ कभी-कभी, तो यहाँ पे फॉलो करना मत भूलिएगा। आपको इस चैनल के ऊपर भी नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी शेयर मार्केट के बारे में। इसकी जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या फिर अगर आप इस यूजर नेम को सर्च करते हो तो भी आपको टेलीग्राम के ऊपर मेरा अकाउंट मिल जाएगा। तो आई होप कि आपको समझ में आ चुका होगा। अभी चालू करते हैं Bank Nifty का एनालिसिस। तो Bank Nifty की क्लोजिंग कहाँ पे आई है? 36,925 के पास Nifty बैंक आज बंद हुआ है और अगेन Nifty बैंक ने 37,000 के नीचे की क्लोजिंग हमें दी है। साथ में एक बेरिश कैंडल डेली चार्ट के ऊपर Nifty बैंक ने फॉर्म की है। तो मैंने क्या कहा था आपसे इस कैंडल के समय कि Nifty बैंक हमें इस रेंज में थोड़े दिन के लिए कंसोलिडेशन करता हुआ दिखाई दे सकता है और वही पिछले तीन सेशन से हमें दिखाई दे रहा है। ना ही Nifty बैंक 36,850 के नीचे जा रहा है और ना ही 37,500 के ऊपर जा रहा है। तो अभी एक रेंज में Nifty बैंक जो है वो फंसा हुआ है। आज की अगर बात करें तो आज की ओपनिंग बढ़िया थी 37,358 के पास, इंट्राडे हाई था 37,581 के पास और हाई से हमें थोड़ी गिरावट जो है वो देखने को मिली, जो Nifty बैंक को 36,861 के तरफ लेके गई, यानी कि 800 850 का सपोर्ट Nifty बैंक ने आज टेस्ट किया था और सपोर्ट से बाउंस करते हुए फिर से एक बारी Nifty बैंक ने 36,900 के ऊपर की क्लोजिंग दी है 925 के पास। लेकिन जो हमारा इम्पोर्टेंट लेवल था 37,000 का, उसको ब्रेक कर दिया है डेली चार्ट के ऊपर और अभी जो कैंडल है वो एक बेरिश कैंडल है और यहाँ से अगर Nifty बैंक 36,850 को ब्रेक करता है तो फिर से एक बारी 36,000 और 35,500 का सपोर्ट टेस्ट होने के चांसेस Nifty बैंक के बने हुए हैं। एक और ऑप्शन यहाँ पे है, अगर Nifty बैंक 36,850 के ऊपर सस्टेन कर लेता है नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में, तो यहाँ से एक रिकवरी भी हमें दिखाई दे सकती है, क्योंकि 36,860 के पास Nifty बैंक के लिए सपोर्ट है 850 860 के पास, और यहाँ से Nifty बैंक फिर से एक बार ट्राई करेगा रिकवरी के लिए। अगर नहीं होता है तो ही अगर यहाँ पे लेवल टूटता है तो एक पैनिक सेलिंग हमें देखने को मिल सकती है Bank Nifty के अंदर, अदरवाइज यहाँ से रिकवरी पॉसिबल है। और एक बारी अगर Nifty बैंक 37,500 के ऊपर चला जाता है तो यहाँ से और 1000 पॉइंट्स की रैली हम लोग देख सकते हैं Nifty बैंक के अंदर। इस एक्सपायरी का ऑप्शन चेन डेटा भी अगर हम लोग देखें तो देखिए कॉल साइड में जो सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट फिलहाल दिख रहा है वो ऊपर के साइड में दिख रहा है 38,000 के ऊपर और सेकंड हाईएस्ट 37,500 के ऊपर। वही ऊपर के साइड में देखिए कॉल राइटिंग हुई दिखाई दे रही है हमें, तो यहाँ से लोग जो है वो बुलिश चल रहे हैं मार्केट के अंदर। और एक बार फिर से अगर Nifty बैंक 37,000 और 37,300 के ऊपर चला जाता है तो एक अच्छी रैली हम लोग देख सकते हैं Nifty बैंक के अंदर। वही डाउन साइड के लिए देखिए पुट साइड में सबसे ज्यादा जो ओपन इंटरेस्ट है वो 37,000 के ऊपर बना हुआ था, लेकिन फिलहाल तो Nifty बैंक के लिए ये लेवल अभी तक Nifty बैंक ने आज होल्ड नहीं रखा है। 36,900 के नीचे की क्लोजिंग मिली है। ये एनएसई का ऑप्शन चेन डेटा जो है वो अपडेट नहीं हुआ है, लेकिन अगर सामने भी देखें 11,000 की कॉल राइटिंग है और यहाँ पे 8,000 की पुट राइटिंग है, तो 37,000 अभी पार करना Nifty बैंक के लिए कल मुश्किल हो सकता है, क्योंकि जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट था वो ब्रेक हो चुका है। और अभी अगर फिर से 37,000 के ऊपर Nifty बैंक जाने के लिए ट्राई करेगा तो एक गिरावट हमें देखने को मिलेगी 800 और 850 के जोन में। अगर यहाँ पे Nifty बैंक सस्टेन कर लेता है तो फिर से 37,000 और 37,300 इंट्राडे में ही Nifty बैंक हमें कंप्लीट करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो पुट साइड में उतना बढ़िया सपोर्ट अभी नहीं बना हुआ है Nifty बैंक के लिए। और जैसे मैंने आपसे कहा है चार्ट के ऊपर कि अगर 37,000 का लेवल Nifty बैंक अभी होल्ड नहीं रखता है कल के सेशन में, कल के सेशन में भी 37,000 के नीचे रहता है तो और 1,000 पॉइंट्स का फॉल हमें Nifty बैंक के अंदर दिखाई दे सकता है, तो उसके लिए तैयार रहिएगा। जो भी लोगों ने अपसाइड के लिए पोजीशन ली हुई है फिलहाल के लिए एग्जिट कर लीजिएगा, क्योंकि Nifty बैंक ने 37,000 का लेवल ब्रेक कर दिया है और मैंने ये पहले भी कहा है 37,000 के ऊपर है तब तक Nifty बैंक के 38,000 के चांसेस बने हुए हैं। अगर ब्रेक होता है तो डाउन साइड के लिए 36,000 की तरफ Nifty बैंक हमें बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। तो अभी इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करें तो देखिए फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा यहाँ से 36,860 का लेवल। अगर ये लेवल के नीचे Nifty बैंक सेटल हो जाता है 15 से 30 मिनट के लिए तो यहाँ से एक पैनिक सेलिंग हमें देखने को मिल सकती है जो Nifty बैंक को 36,610 के तरफ लेके जाएगी। अगर यहाँ पे गिरावट नहीं रुकती है तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा 36,350 का लेवल।
अपसाइड की बात करें तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस 37,080 का लेवल रहेगा। अगर ये रेजिस्टेंस को पार कर लिया Nifty बैंक ने तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल रहेगा 37,350 एंड 37,510 का लेवल। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स है Nifty बैंक के लिए। तो जो भी लेवल्स बताए हैं अपने चार्ट के ऊपर जरूर मार्क कीजिएगा, आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। तो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक जरूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.